नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpscexams YouTube channel पर। साथियों, आज इस वीडियो में इस बात के ऊपर चर्चा करेंगे अपन की साथियों, अगर किसी भी विशेष परिस्थिति में एक आधे दिन आपकी पढ़ाई रुक गई है तो दोबारा से उसको कैसे स्टार्ट किया जाए, उसी जो वो ताकत के साथ, उसी स्पीड के साथ, उसी तरीके से, है ना। सबसे बड़ी दिक्कत यह आती है कि बच्चे जो वो जैसे कोई फंक्शन हो गया घर में या किसी रिश्तेदार के यहाँ, तो अपन वहाँ चले जाते हैं। पहली बात तो यह कि अपने को अवॉइड करना है दो महीने के लिए। कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि एक दिन के फंक्शन अटेंड करने से कुछ नहीं होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बात आपकी ठीक है, लेकिन फ़र्क पड़ता है, कैसे पड़ता है बताना चाहूँगा। देखिए, अगर एक दिन मान लीजिए आप किसी भी फंक्शन को ज्वाइन करके आते हो, उसके बाद में होगा क्या कि एक दिन आपने वो फंक्शन ज्वाइन किया, उस दिन आपकी बिल्कुल भी पढ़ाई जो वो नहीं हो पाई। दूसरे दिन आप आओगे तो फंक्शन की थोड़ी बहुत थकान भी रहती है, चलो थोड़ा आराम कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, माइंड फ्रेश हो जाता है। उसके बाद में जो वो आप पढ़ाई करने बैठते हो। अब आप क्या करोगे कि मैं, आप ये सोचोगे दिमाग में कि मैं दो तीन दिन से या एक दिन से फंक्शन में था, तो चलो मैं थोड़ा सा ये देख लेता हूँ कि जो पीछे वाला मुझे ध्यान है या नहीं। ऐसी मानसिकता, ऐसी बातें दिमाग में आती हैं, मेरे भी आई हुई हैं, इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि आप करना क्या आगे। तो मान लीजिए आपके दिमाग में बात आई कि मैं उठा के देखता हूँ कि मैंने जो पीछे जो चीज़ें पढ़ी हैं वो मुझे ध्यान है या नहीं। उस समय अगर आप पुरानी चीज़ों को देखोगे, जो पढ़ी हुई चीज़ें उनको देखने जाओगे, तो साथियों आपको ऐसी ऐसी चीज़ें नज़र आएंगी जो आपको ये लगेगा कि इसे तो मैंने पढ़ा ही नहीं है, तो मेरे ध्यान में ही नहीं है। उसके बाद आपका दिमाग स्टार्ट होगा ख़राब होना, ठीक है। फिर आप अलग दूसरे दूसरे यूनिट में जाओगे, दूसरे टॉपिक में देखोगे, उसमें भी वैसी चीज़ें, उस समय जो है वो चीज़ें ऐसी नज़र आती हैं अपने को, ऐसी ऐसी चीज़ें जो पहले अपने को बिल्कुल ईजी लगती थी, अब वो नहीं हो पा रही हैं, ठीक है। समस्याएं आती हैं, इससे कॉन्फिडेंस डाउन होने लगता है। दूसरे सब्जेक्ट में आप चेक करोगे उसमें भी यही हालत है। ऐसी समस्या साथियों होने पर बच्चा क्या करता है कि स्टार्टिंग से दोबारा से वो का वो मैटर पढ़ना स्टार्ट कर देता है। जैसे मान लीजिए किसी बच्चे ने साइकोलॉजी में तीन यूनिट मान लीजिए पढ़ पढ़ लिए पूरी, उसके बाद एक या दो दिन या तीन दिन वह किसी फंक्शन में जा कर के आ गया, किसी अन्य किसी कारण से नहीं पढ़ पाया। उसके बाद जब वो चौथे दिन स्टार्ट करता है, वो यूनिट नंबर चार का पहला पेज खोलता और ये सोचता है कि मुझे जो वो यूनिट तीन ध्यान है या नहीं, तो वह यूनिट आपका एक से लेकर के दो तीन चार सबके पेज पलट के देखता है, लेकिन उसको कुछ समझ नहीं आ रहा हो, तो उसको उसका एक प्रकार से कॉन्फिडेंस गिर जाता है कि ये मैंने पढ़ा फिर भी मुझे ध्यान में नहीं है। तो इस स्थिति में साथियों बिल्कुल घबराना नहीं है किसी भी प्रकार से। निश्चित ही ऐसा आपको लगेगा कि आपको कुछ नहीं आता, लेकिन आपको बहुत कुछ आ रहा होता है। उसमें भी आपको कुछ भी चेक नहीं करना है, आपको जस्ट चौथी यूनिट से स्टार्ट कर देना है, या आपने जो भी टॉपिक छोड़ा वहीं से आपको स्टार्ट करना है। जब आप रिवीजन में दोबारा आओगे तब आप पहली दूसरी तीसरी यूनिट भी कर लोगे। लेकिन अगर आपने उस समय पहली यूनिट से दोबारा स्टार्ट कर दिया तो साथियों आपका काफ़ी समय ख़राब हो सकता है उसमें, क्योंकि पहली से लेकर तीसरी यूनिट तक दोबारा आओगे वो तो आपकी दो बार हो गई है, और चौथी यूनिट और पाँचवीं यूनिट अभी आपकी हुई तक नहीं है, ठीक है।
और ये सबसे बड़ी समस्या है बच्चों में कि एक आधे दिन का गैप लगा लेते हैं, ये सोचते हैं कि एक दिन में क्या फ़र्क पड़ेगा। इतना फ़र्क पड़ता है, एक दिन के बाद में आप जैसे दूसरे दिन देखोगे मतलब पढ़ाई नहीं होगी ढंग से, जैसे मैंने बताया उस हिसाब से दिमाग भी कभी कभी ख़राब हो जाता है, काम करना बंद कर देता है या कुछ और बातें हो जाती हैं। तो अपने आप को शांत रखना एक तो बिल्कुल, और एक दिन की अगर छुट्टी आपने ले भी ली है पढ़ाई से तो डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है बिल्कुल भी। अगर डिस्ट्रैक्ट हो गए तो साथियों पाँच छः दिन किस प्रकार से चले जाते हैं पता तक नहीं चलता। और ये होता है, ये यकीनन होता है, सात सात दिन निकल जाते हैं और पढ़ाई दोबारा पटरी पर लौट नहीं पाती है। और आप अगर ऐसे करते रहोगे तो सिलेक्शन से साथियों दूर हो जाओगे, ये निश्चित बात है। आप लोग भी मानते हो इस बात को और समझिए इस चीज़ को कि अगर आपने इस तरह गैप लिया है तो वहीं से स्टार्ट करें जहां आपने टॉपिक छोड़ा है, पीछे से स्टार्ट कभी ना करें, भूल के भी नहीं करना। रिवीजन में वो हो जाएगा, एक बार पूरा पढ़िए आप। इसके अलावा जो प्रैक्टिस सेट की मैं बता चुका हूँ, मार्केट में फ़िलहाल ऐसा कोई प्रैक्टिस सेट मुझे तो नज़र नहीं आया जो बिल्कुल बिल्कुल एकदम आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग हो, तो किसी को रिकमेंड नहीं किया जा सकता फ़िलहाल, क्योंकि प्रैक्टिस सेट रियल में जो है वो ऐसे नहीं है। और रही बात ऑनलाइन की, तो ऑनलाइन में सब लोग, काफ़ी सारे लोग जो है वो यूट्यूब पे अवेलेबल करवा रहे हैं, पूरे पूरे प्रैक्टिस सेट भी दे रहे हैं। हालांकि मैंने प्रैक्टिस सेट उनके देखे नहीं हैं, तो अगर आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड मैटर मिले तभी उनको देखिए, अदरवाइज़ कोई देखने से फ़ायदा नहीं है। देखिए कठिन प्रश्न मैं भी जो पेपर्स में डाल सकता हूँ, लेकिन इसलिए नहीं डालता क्योंकि कठिन प्रश्न डालने से कोई मतलब नहीं है। कठिन प्रश्न भी आते हैं पेपर में, एक दो आते हैं, ज़्यादातर मध्यम प्रश्न आते हैं और सरल प्रश्न भी बहुत आते हैं। तो यही कोशिश हमारी रहती है कि सरल और मध्यम पर कॉन्सेंट्रेट करें। हार्ड जो प्रश्न होता है, कठिन जो प्रश्न होता है, वो भी एक आधा डाल देते हैं। जैसे कि आपने मेरे साइंस के, हिंदी के या सारे पेपर देखे होंगे, लगभग इसी प्रकार के पेपर मैं बनाता हूँ। ठीक है साथियों, और उम्मीद है थोड़ा सा क्लियरेंस आपको मिला होगा। किसी भी प्रकार की टेंशन इस समय जो वो नहीं लेनी है, अपने आप को संयमित रखना है, टाइम टेबल में बांध के रखना है, छोड़नी नहीं है पढ़ाई, चाहे कितनी भी बोरियत महसूस हो जाए। ये होता है ज़्यादातर कि सर मैंने सब कुछ पढ़ लिया, उसके बावजूद मुझे ये लग रहा है कि आ, मतलब कुछ नहीं मुझे आता है। मतलब जब मतलब आपने जो मैटर पढ़ा और आपने मान लीजिए कोई मॉडल पेपर कर लिया, उसमें किसी किसी में तो साइंस में ऐसे ऐसे प्रश्न दे रखे हैं मॉडल पेपर में जो अपने सिलेबस तक में नहीं है, फिर भी वो दे रहे हैं। वैसे पेपर आपको नहीं करने, उससे कॉन्फिडेंस डाउन होगा बहुत ज़्यादा और उसका नुकसान ये होगा कि आपके पूरे दिन की पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी। सारा खेल कॉन्फिडेंस का पहले भी बोल चुका हूँ। तो संयमित रहें, जो मैटर है उसके ऊपर उसको बार बार पढ़ें। मैंने टोटल पाँच मॉडल पेपर आपके किए थे, कोचिंग का नाम नहीं लूँगा, दस मॉडल पेपर मैंने लिए थे साथ ही, उसमें से केवल पाँच किए थे मैंने, क्योंकि उसके बाद मुझे लगने लगा कि लेवल भी बहुत ज़्यादा है और प्रश्न ऐसे आने भी आने वाले भी नहीं हैं। और साथियों केवल पाँच मॉडल पेपर, इसके अलावा मैंने मॉडल पेपर्स जो वो नहीं निकाले। यूट्यूब पे जो है ज़रूर थोड़े थोड़े प्रश्न जो वो करता रहता था हर सब्जेक्ट के। तो बस यही है, बाकी मॉडल पेपर कोई ढंग का भी है नहीं। देखिए साथियों सही बताऊं तो आपको बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है, इसलिए नहीं बता रहा आपको, है ना। बाकी आपके पास जो है वो मैटर बढ़िया है।
कोई बोलता है सर मेरे पास उसकी किताब है, मेरे पास उसकी किताब है, जो भी किताब है उसके ऊपर विश्वास रखिए, पढ़िए, सारी किताबें अच्छी होती हैं, बस पढ़नी उसको चाहिए आपको, है ना। कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर धीर सिंह जी ये बोलते हैं कि किताबों से नोट्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, सीधा किताब से पढ़ लें तो सही है क्या? बिल्कुल सही बात है। देखिए उन्होंने आज तक नोट्स नहीं बनाए, वो मतलब एक प्रकार से अपन कहें नीचे से लेके ऊपर तक के स्तर में वो चले गए हैं और सिर्फ किताबों को पढ़ करके नोट्स उन्होंने कभी नहीं बनाए। तो साथियों ये चीज़ है कि प्रत्येक व्यक्ति का अपना तरीका अलग होता है पढ़ने का, वो उनका तरीका, और अब आपका तरीका क्या है ये डिसाइड करेगा कि आपको नोट्स बनाने हैं या नहीं। मेरी आदत है कि मैं नोट्स बना के पढ़ता हूँ, माइंड्स मैप बना मतलब माइंड मैप्स बनाता हूँ। माइंड मैप्स का मतलब है जैसे एक अपने टॉपिक लिया उसमें कितने पार्ट हैं, है ना। जैसे त्रिभुज का अपन ने टॉपिक लिया तो दिमाग में अपने आप ऐसे लाइनें चली जानी चाहिए, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, कोण के आधार पे, भुजाओं के आधार पे किसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, ये होते हैं माइंड मैप्स। तो मैं तैयारी करता हूँ इस हिसाब से, ठीक है। तो मैंने वो चीज़ें आपको बताई हैं। अब अब आपको कौन सी पसंद आती है और आप कौन सी सूटेबल लगती है आपको, वो आप ट्राई कीजिए, उससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। प्रत्येक व्यक्ति का अपना यूनिक तरीका होता है जिसमें कोई व्यक्ति सफल हो जाता है और जो दूसरे के तरीक तरीके को अपनाएगा, मन से नहीं अपनाता। कल वाला एक प्रश्न था, जैसे अनुकरण जो है वो आपकी क्या है साथियों, आंतरिक अभिप्रेरणा है। कैसे है? देखिए साथियों, आदत जो होती है वो क्या होती है, किसी भी बुरी चीज़ की आदत, जैसे बीड़ी पीने की या सिगरेट पीने की या शराब पीने की आदत जो है वो व्यक्ति में ऐसे ही नहीं लग जाती, अंदर से नहीं आती है वो चीज़। वो होती कैसे है कि देखिए अपन क्या करते हैं, किसी व्यक्ति को सिगरेट पीता हुआ देखते हैं, उसकी स्टाइल अपने को पसंद आ जाती है ऐसे धुआं निकालने की, है ना। तो वो चीज़ छोटे बच्चे पर ज़्यादा प्रभाव डालती है और वो छोटी उम्र से ही सिगरेट पीना शुरू कर देता है। वो बाहर बाहर से उसने अनुकरण एक प्रकार से करना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि उसके अंदर से वो चीज़ निकल के कि मुझे अच्छा लगता है तो उसका अनुकरण उसने किया, इसलिए ये आंतरिक प्रेरणा होगी। अब धीरे धीरे वो उसकी आदत बन गई है, तो आदत बाह्य प्रेरणा इस प्रकार से होती है। और भय भी किसी बाह्य वस्तु को देख करके होता है, छोटे बच्चे में भय का संवेग नहीं होता है, वो बाहर से आता है, इसलिए वो भी आपके जो वो होगा। और प्रत्येक जैविक कारक जो वो आंतरिक प्रेरणा हो ऐसा भी आवश्यक नहीं है साथियों, तो ये भी आपको विशेष तौर पे ध्यान में रखना है। तो कम्युनिटी टैब से जुड़े रहें और अपने आप को संयमित रख करके पढ़ें, बिल्कुल किसी से लड़ाई झगड़ा न करें, क्योंकि एक मिनट में लड़ाई कर सकते हो आप लोग, उसके बाद में जो है दो तीन घंटे दिमाग ख़राब रहेगा। तो अभी चाहे आपकी गलती हो या न हो, कुछ नहीं करना आपको, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करना है। इसके अलावा कहीं कंसंट्रेट मत कीजिए, निश्चित सफलता आपके कदमों में होगी। और मेरी आपको ढेर सारी शुभकामनाएं हैं, आपके साथ लगातार ऐसे ही आपको संदेश पहुंचाता रहूँगा। मिलूंगा साथियों आपको आज शाम साढ़े छः बजे लाइव सेशन में, जिसमें अपन बात करेंगे गणित के मॉडल पेपर दो के बारे में, दूसरा गणित का मॉडल पेपर हल करेंगे। ज़रूर मिलिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।